नमस्कार, आपके साथ मैं हूं Deepika. Well, BiggBossOTT3 का खिताब तो Sana Makbul जीत गई है, लेकिन Sana Makbul का जीत के बाद Munawar Farauqi के साथ नाम जुड़ रहा है। Munawar Farauqi जिन्होंने हाल ही में दूसरा निकाह किया है, उनका नाम Sana Makbul के साथ कैसे और क्यों जुड़ रहा है, बताऊंगी आपको पूरी की पूरी खबर डिटेल में। वेल, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए ताकि सारी की सारी लेटेस्ट खबरें आप तक पहुंचे जल्द से जल्द। बिग बॉस 17 जिन लोगों ने फॉलो किया है उन्हें पता होगा कि मुनव्वर की Dimple girl की उस आ, सीजन में काफी ज्यादा चर्चाएं हुई थी। विशाल जो थे वो अपने किसी प्रमोशन के लिए आए थे। विशाल मुनव्वर के भी करीब थे और Sana Makbul के तो बेस्ट फ्रेंड वो हैं ही, बाहर भी वो Sana Makbul को सपोर्ट कर रहे थे। ऐसे में उन्होंने स्टेज पर ये बात कही थी कि Dimple girl ने आपके लिए सलाम भिजवाया है और इस बात का जिक्र मुनव्वर ने आयशा से किया था और कहा था कि Dimple girl ने मेरे लिए सलाम भिजवाया है, ऐसा कह रहे थे, और कपड़े भी भिजवाए हैं। लेकिन जब BiggBossOTT3 चल रहा था वहां पर मुनव्वर ऐसा गेस्ट आते हैं, वहां पर वो पुरानी बातों का भी जिक्र करते हैं और बाहर आकर वो नेजी के लिए नहीं बल्कि Sana Makbul के लिए वोट अपील कर देते हैं। और उसके बाद से ही इस बात का जिक्र किया जा रहा है कि वो Dimple girl कोई और नहीं, बिग बॉस 17 में जिसका जिक्र हुआ था वो Sana Makbul है। क्या Sana Makbul के साथ भी Munawar Farauqi का रिश्ता रहा है, अफेयर रहा है? वेल, Dimple girl का जिक्र हुआ, उसके बाद आपने Dimple girl को सपोर्ट किया और Dimple girl के लिए आपने वोट अपील की, तो ऐसे में फैंस तो यही कहते हैं कि Sana Makbul और Munawar Farauqi रिश्ते में थे। वेल, आपको क्या लगता है, क्या ये चीज सही होगी? कमेंट कर जरूर बताइएगा।